सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल टार्गेट यूपीटेट सीटेट को और बेल आइकन को दवाईए हेलो दोस्तों सौगत है आप सभी का टार्गेट यूपीटेट सीटेट चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आपके दोस्तों यह मैं आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि आपकी समझ इन बिंदूगों को समझने के बाद और अच्छी हो जाएगी और अच्छे से आप एक्जाम में लिख के आएंगे और अच्छे मार्क्स ले करके आएंगे तो इसलिए आपका यह महत्पूर्ण बिंदू जो है कंप्यूटर में से के इनको जानना बहुत जरूरी है दोस्तों आप इन्हें ध्यान से देखिएगा मध्यान से एक एक पॉइंट आपको पढ़ाते हुए चल लाओं देखिए कंप्यूटर में इन्पूट डिवाइस आउट्पूट डिवाइस प्रोसेसिंग यूनिट एवं मेमरी यूनिट होते हैं जिनका उद्देश कारियों को तीव इस पॉइंट में दौस्तों आपको बता दिया कि यह जो कंप्यूटर होते हैं उसमें यह यह पार्ट सोते हैं और इन सभी का जो उद्धेश होता है वह काम को द्antryव्र करना और accurate सुध्ध तरीके से करना होता है अब अगला है देखिए computer के यांत्रिक वैद्ध्यूत एवं electronic भाग computer के hardware कहलाते हैं उस्तों जितने भी भाग होते हैं जिनने हम छू सकते हैं जो आपके यांत्रिक वैद्ध्यूत और electric भाग होते हैं computer के उन्हें hardware कहा जाता है अब अगला है computer में जिन device द्वारा निर्देश दिये जाते हैं input device कहलाते हैं अब जिन devices द्वारा computer को काम करने के लिए बतलाया जाता है input दिया जाता है उनको हम क्या कहते है input device कहते हैं इसी तरीके से वे device जिसके माध्याँ से हम निर्देशों का अंतिम परणाम प्राप्त करते हैं output device कहलाते हैं जो आप input देते हैं उसका processing होने के बाद जो last step में हमें चीज मिलती है उसे हम output कहते हैं और यह हमें कहां पर मिलती है output device से मिलती है अगला point है विभिन प्रोग्रामों के समूह को software कहते हैं software computer को processing करने का निर्देश देता है तथा processing की विधी निश्चित करता है तो इस point में क्या दोस्तों इस point में है जो आपका software होता है वह विभिन प्रकार के program से मिलके बना होता है और जो software होता है वह computer को processing करने के लिए निर्देश देता है और किस तरीके की processing करनी है किस विधी से processing होगी वह भी बताता है अब अगला point है computer एक electronic यंत्र है जो मनुष से दोरा दिये गए आकड़ों को ग्रहन करता है उसका क्रियानवयान यानि की processing करता है एवं उसको संग्रहित करता है तत पस्चात आशकता पढ़ने पर पंडाम प्रस्तुत करता है इस point में आपने देखा क्या दोस्तों कि computer जो होता है वह एक electronic device होता है और हम जो आकड़े इसे देते हैं computer को वह उसको process करता है और उसको store करता है और जब भी हमें जरूरत होती है तो वह उस परणाम को हमारे सामने प्रस्तुत करता है अब अगला point है memory वह अस्थान है जहां data store होता है चाहे वह अस्थाई हो या अस्थाई हो तो जहां भी data दोस्तों store किया जाता है उसे हम लोग memory कहते हैं और यह अस्थाई रूप से भी store हो सकता है और आस्थाई रूप से भी store हो सकता है data वहाँ पे अब अगला point देखते हैं हम लोग memory से ही related देखिए computer की machine भासा को binary प्रडाली कहते हैं इसमें सुन्य और एक अंक का प्रियोग किया जाता है अदोस्तों हम जो भासा अभी बात कर रहा हैं उसे हिंदी भासा कहते हैं लेकिन जो computer की भासा होती है वह भासा होती है जीरो और ए machinery प्रडाली और इसमें केवल जीरो और एक का उपियोग होता है और किसी चीज का नहीं जो भी machine समझती है वह जीरो और एक के फार्म में ही समझती है अब देखिए memory से related क्या है इसमें memory से related है जब हमारे पास 4 bit होते हैं तो वह होता है यह जो bit आप देख रहे हैं दोस्तों निबल देख रहे हैं byte देख रहे हैं, kilobyte देख रहे हैं, megabyte देख रहे हैं और gigabyte देख रहे हैं यह सब memory की units हैं, ikai या है सबसे छोटी जो iqai होती है वह होती है bit bit यह bit है और 4 bit में होते हैं एक nibble और फिर 8 bit में होते हैं एक byte फिर 1024 अब देखिए यहां पर byte आ गया है bit नहीं अब 1024 byte में 1 kilobyte होता है यानि कि 1024 इसको हम लोग capital B भी लिखते हैं, 1000 capital B को आप लोग लिख सकते हैं वह बराबर होता है 1 kilobyte यानि कि 1 kb के, kb आपने देखा होगा आपकी जो photo होती है form अगर कभी आप भरते होंगे तो आपकी photo जो है 40-50 kb में ऐसे upload होती है 1024 megabyte यानि कि MB में 1 gigabyte यानि कि 1 GB होता है अब अगला देखते हैं, computer की CPU में मुख्य रूप से power on off button होता है जो CPU में जो button होता है, वह on off का एक button होता है इस button को दबाने पर computer में विद्दू संचार होने लगता है इस button को दुबारा दबाने पर computer में विद्दू संचार जो होता है वह बंद हो जाता है, तब computer बंद हो जाता है अब अगला point है reset button द्वारा बिजली से बिना संपर्क तोड़े computer को दुबारा चालू कर सकते हैं आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ अगर आपको नहीं पता है कि मैंने computer विसे आपके राजन पौन सिरीज से पढ़ा दिया है और उसकी एक playlist बना दिया है जितने भी वीडियो बने हैं पढ़ाते टाइम उन सबका मैंने एक playlist बना दिया है तो उस playlist का link मैं आपको नीचे description में दे रहा हूँ उस पे click करने के बाद आपको सभी वीडियो देखने को मिल जाएंगे पहले आपको बहुकल्बी प्रस्णों की वीडियो मिलेंगी फिर अतिलगुत्री प्रस्णों की वीडियो मिलेंगी फिर मैं लगुत्री भी बनाऊंगा उसकी भी आपको वीडियो मिल जाएंगी और आपके पुराने वरसों को पेपर भी मैं solve करा दूँगा जिससे आपको अनुमान लग जाए कि आपका प्रस्न पत्र कैसा आता है और आपका जो एक डेर रहता है कम्प्यूटर विसे को ले करके वह आपका खतम हो जाए तो यहाँ पर हम मुखे पॉइंट भी देख रहे हैं आपके जिससे आपका जो कॉंसेट है वह क्लियर हो रहा है आपका बेस तयार हो रहा है और पूरी सिरीज देख लेंगे हम लोग और आपके पेपर भी हम लोग solve कर लेंगे तो इससे आपकी तयारी पूरी हो जाएगी और इसके बाद भी आपको कभी लग रहा है कि कहीं लगे इसके बाद भी कि मेरी तयारी कुछ कम रह जा रही है तो आप मुझे बताईएगा या किसी टॉपिक में आपको दिक्कत आ रही होगी तो आप मुझे बताइएगा मैं आपको बहुत टॉपिक अलग से वीडियो के माद्रिम से पढ़ा दूँगा कोई दिक्कत नहीं दोस्तो आपको जहां भी दिक्कत आ रही है आप कमेंट में बताइए आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी बस आपको मैनस से ध्यान से पढ़ना है और अच्छा स्कोर करना है अब देखिए दोस्तो अगला पॉइंट है की बोर्ड माउस आज कम्प्यूटर के इन्पुट डिवाइस है ये तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं अब देखिए दूसरा है अगला पॉइंट है माउस का बटन दबा कर एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक ले जाने यानि ड्रैगिंग पर वह अस्थान काला हो जाता है इसे जिसे सेलेक्ट कहते हैं आप जब माउस को दबा करके एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर ले जाते हैं, तो नीला या फिर काले में जो टेक्स्ट होता है, जो चीजें होती हो में सेलेक्ट हो जाती है, तो इसी को हम लोग ये जो ड्राइगिंग का प्रॉसेस होता है, इसी को हम लोग सेलेक्शन या सेलेक्ट कहते हैं, अब अग तीर ना बन जाए अगला point है function key F1 से F12 तक होती है दोस्तों keyboard में आप देखेंगे तो computer के तरब से जो पहली line होती है keys की उसमें आप देखेंगे तो F1 से ले करके F12 यह 12 बटने होती है F का मतलब होता है दोस्तों function इसलिए इन्हें हम function keys कहते हैं इनका अलग-अलग कार्य होता है तो यह संख्या में 12 होती है और इन्हें हम function keys कहते हैं F1 से लेके F12 अब अगला है numeric key pad keyboard के दाई और होती है तो दोस्तों numeric मतलब कि जो आपके numbers होते हैं एक से लेके 9 तक यह जो आपके numbers system के जितने key होती है वह जो होती है वह keyboard के दाई तरफ होती है अब अगला point है caps lock और shift button को दबा कर बड़े अच्छर type होते हैं तो दोस्तों आपके keyboard में एक button होती है cap lock और एक button होती है shift इन दोनों button को जाहें आप cap lock दबा दीजिए तब आप बड़े letters में लिख सकते हैं या फिर आप shift दबा के लिखेंगे तब भी आप बड़े letters में लिख सकते हैं अब अगला point है delete key से screen पर लिखा अच्छर मिट जाता है दोस्तों delete button अगर आप दबाते हैं तो जो भी screen पर लिखा रहता है वह delete हो जाता है मिट जाता है अगला है desktop पर नेली पट्टी को task bar कहा जाता है कहते हैं अगला है screen पर छोटे छोटे चित्र icon कहलाते हैं दोस्तों जो बिभिन अप्लिकेशन होती हैं उनकी जो छोटी छोटी चित्र आपको दिखते हैं उन्हें हम icon कहते हैं अगला है सबसे उपर नीली पट्टी को title bar कहते हैं अब title bar के देखिए title bar के नीचे वाली पट्टी जो उती है उसे menu bar कहते हैं तत्था इसके बाद की पट्टी जो होते हैं उसे tool bar कहते हैं अगला point है computer network आपस में जुडे हुए computerों का एक जाल है जो भौगवलिक रूप से अलग-अलग रखे हुए होते हैं अब दोस्तों computer network की बात कर रहा है इसमें तो computer network क्या होता है कि यह जो होते हैं कई सारे computers जो आपस में जुड़े हुए होते हैं और कहीं दूर-दूर इस्थित होते हैं तो ऐसे computer जो अलग-अलग जगहों पे इस्थित होते हैं और एक network से जुड़े होते हैं उसी को हम computer network कहते हैं जिसका एक example दोस्तों internet भी है और देखिए अगले point में internet के बारे में क्या लिख रहा है internet देश-विदेश में रखे computer की networking है जो satellite के माध्यम से जुड़े होते हैं तो दोस्तों यहाँ पे internet भी एक computer networking है जो satellite के माध्यम से काम करती है और देश-विदेश के बिभिन computer इसके माध्यम से जुड़े होते हैं अब अगला point है server computer या program network में इस्थित किसी अन्य computer या program को सेवा प्रदान करता है तो दोस्तों जो server computer होता है वह network में जो computer इस्थित होते हैं वह उन computer को सेवा प्रदान करने का काम करता है जैसे अभी यह video जब आप देख रहे हैं तो अगर माल लेते हैं आप computer पे देख रहे हैं या आपने mobile पे देख रहे हैं तो जो youtube का server है वहाँ से यह video डाउनलोड हो रही है उसके बाद बलब youtube का server आपको सेवा प्रदान कर रहा है यह video चला रहा है तब आप इस video को देख पा रहे हैं तो यही काम होता है server computer जो होता है वह network में उपस्थे ते दूसरे computer को सेवा प्रदान करता है अगला point है computer के माध्यम से सूचनाओं का आदान प्रदान email कहलाता है तो computer पे दोस्तो अगर आप कोई सूचना भेज रहे हैं या ले रहे हैं तो इसे हम लोग email कहते हैं पहले जो होता था पहले हम लोग खत के माध्यम से अपनी सूचनाओं भेजा करते थे लेकिन जब से computer और internet आ गए हैं तब से हम लोग electronic mail भेजते हैं इसी को email बोलते हैं short form में तो जो सूचनाओं computer के माध्यम से आदान प्रदान की जाती हैं उसे हम email कहते हैं अब अगला point है computer की networking में प्रेशक, ग्राही और माध्यम होता है तो दोस्तों जहां भी networking होती है वहाँ पर एक प्रेशक होता है और एक ग्राही ही होता है और एक माध्यम होता है अब अगला point है दूरी के आधार पर networking के दो तरीके हैं तो दूरी के आधार पर दो network होते हैं दोस्तों एक local area network होता है जिसे LAN भी short form में बोलते हैं LAN LAN भी आपको लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा तो यही होता है वह Local Area Network और दूसरा होता है Wide Area Network W-A-N Local Area Network जैसे की नाम से पता चला है इसका Area जो होता है दोस्तों वह कम होता है और Wide Area में क्या होता है यह Area बहुत बड़ा होता है Network का अगला देखिए क्या लिख रहा है Word by Web यह Server का समूह होता है जो Hyper Text के माध्यम से जुड़ा होता है अगला प्राउजर एक ऐसा प्रोग्राम है जो उपभोगता और Web Server के बीच संबंध अस्थापित करता है जैसे दोस्तों आप मोबाइल में देखते हैं आपका Chrome ब्राउजर होता है UC ब्राउजर होता है वैसे ही आप Computer में देखेंगे तो Internet Explorer होता है Firefox होता है और Google Chrome ब्राउजर होता है तो ये सब ब्राउजर का काम क्या होता है कि ये है आपको यानि कि उपभोगता को और Web Server यानि कि जहां से आपको सेवाएं मिलती है सर्वर के बीच में संबंध स्थापित करने का काम करता है जो आपका ब्राउजर है जो उपभोगता का ब्राउजर होता है वह सर्वर और उसके बीच संबंध स्थापित करने का काम करता है अगला पॉइंट है वर्ड वाइब वेब में इस्थित प्रतेक वेब साइट को एक वेब एड्रेस दिया जाता है जिसे URL कहा जाता है तो दोस्तों जैसे आपके घर का पता होता है वैसे ही हर एक वेब साइट का पता होता है एक एड्रेस होता है एक नाम उसे दिया जाता है जिसे हम लोग URL कहते हैं जैसे यह वीडियो आप यूटूब पे देख रहा है तो यूटूब का जो URL है वह है www.youtube.com यह है यूटूब का URL है दोस्तों यहाँ पे जो सभी महतपूर पॉइंट्स हैं वह है आपके खतम होते हैं और दोस्तों अब आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब करके उसके बगल बेल आइकन होगा घंटी का निशान होगा घंटी पे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो all के option पे आप क्लिक कर लीजिएगा जिससे सभी notifications आपको मिल पाएं ताकि आपकी कोई भी जो सभी विश्यों के playlist का link है वह नीचे मैं description में दे रहा हूँ जब आप किसी भी विश्य के playlist के link पे क्लिक करेंगे तो आपको उस विश्य के सभी प्रकार के प्रसनों के videos देखने को मिल जाएंगे पहले आपको बहुविकल्पी प्रसन देखने को मिलेंगे फिर अतिलग उत्रिय फिर लग उत्रिय प्रसन और फिर पुराने वर्सों के paper देखने को मिल जाएंगे दोस्तों और दोस्तों इसके बाद आप मुझे बताईए आपको computer vision में कहां दिक्कत आ रही है किस topic में और कोई सवाल या सुझाव हो तो वो भी आप बताईए बाकि दोस्तों मिलते हैं next video में और यह video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद चैहिंद